Hello friends, welcome to my channel. क्या आप भी हेयर फॉल और बेजान बालों से परेशान हैं? यदि हैं तो आप इस होममेड रेमेडी को ज़रूर इस्तेमाल करें, इससे आपकी हर बालों की समस्या दूर होगी। बाल हमारी ओवरऑल पर्सनैलिटी की आईना है। हर कोई चाहता है कि हमारे बाल मजबूत, चमकदार और खूबसूरत दिखे। खराब खान पान और दूषित वातावरण के कारण हमारे बालों की खूबसूरती ख़त्म हो जाती है। तो चलिए आइए हम जानते हैं कि होममेड रेमेडी से इसे किस तरह से ठीक कर सकते हैं। उससे पहले नए हैं जो मेरे चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि जो भी मैं वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए देखते हैं कि होममेड रेमेडी किस तरह से हम तैयार करते हैं, जो कि हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। और एक बॉल में मैं थोड़ा सा एलोवेरा जेल लिया है और ऑलिव ऑयल भी लिया है फिगारो का। आप चाहें तो इसमें नारियल तेल भी डाल सकते हैं। मैंने वीडियो में कट हो गया, मैं नहीं दिखा सकी, इसके लिए सॉरी। और अब हम इसमें एक अंडा डालेंगे। तो इस तरह से मैं सारा अंडे को इसमें इस तरह से डाल के अच्छे से हम इसको मिला देंगे। मैंने जो ऑलिव ऑयल लिया है ये आपके बालों को टूटने से रोकेगा और बालों को चमकदार और घना भी बनाएगा। और आप चाहे तो इसमें आप नारियल का तेल भी इसमें मिला सकते हैं इसके जगह। और एलोवेरा जेल जो मैंने इसमें मिलाया है, ये जेल बालों पर लगाने से बालों में चमक बढ़ती है और बाल मजबूत भी होती है और इसके इस्तेमाल से सिर की खुजली, जलन आदि भी दूर होता है और ये हमारे बालों को हेल्दी भी बनाए रखता है, इससे ग्रोथ भी बढ़ता है। एलोवेरा हमारे बालों के लिए और स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदा होता है। तो और अब हम इसमें एक अंडा जो मिलाया है, और ये सबको पता है कि अंडे में भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है। अंडे में प्रोटीन और वसा से भरपूर होने के कारण स्कैल्प को साफ और पोषित रखने में मदद करता है। अंडे का मास्क आपके बालों और स्कैल्प को भरपूर फ़ायदा पहुंचाता है। बहुत लोगों ने अंडे का पीला भाग को स्किप कर देता है। अंडे का कौन सा भाग ज़्यादा बेहतर है ये बालों का प्रकार पर निर्भर करता है। वैसे तो अंडे की सफ़ेदी भी बालों के लिए फ़ायदेमंद है और जर्दी भी। अगर आपके बाल समान है तो आप अंडे का दोनों भाग यानी जर्दी और सफ़ेदी दोनों का ही इस्तेमाल अपने बालों पर कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके बाल ऑयली है तो स्कैल्प पर अंडे की सफ़ेदी भाग जबकि लेंथ पर जर्दी लगाना ज़्यादा बेहतर रहेगा।
और बालों पर अप्लाई करने के लिए हेयर मास्क तैयार है। तो इस तरह से आप अपने बालों पर अप्लाई कर सकते हैं। पहले आप अपने बालों को अच्छे से साफ़ सुथरा कर लें, बालों पर तेल नहीं होना चाहिए। बालों पर अच्छे से शैम्पू करने के बाद ही इस तरह से आप अपने स्कैल्प पर, पूरे बाल पर अच्छे से ब्रश के सहायता से आप अपने बालों पर इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसे लगाने के बाद कम से कम तीस से चालीस चालीस मिनट अपने बालों पर रखें और इसे आप अपने नॉर्मल पानी से फिर इसे धो सकते हैं। और यदि आपके अंडे लगाने से आपके बाल में गंध आ रही है तो आप हल्का शैम्पू भी कर सकते हैं। और इस तरह से आप फिर इसे बाल को धो लें। इस तरह से पैक लगाने से आपके बालों पर क्या क्या फ़ायदा मिल सकती है फ्रेंड्स? पहले तो दो मुँहे बालों की समस्या दूर होगी। इस हेयर मास्क से आती है बालों में चमक, दो मुँहे बाल की समस्या दूर होती है और बालों की ग्रोथ भी बढ़ती है, बालों का झड़ना भी कम होता है और बालों के क्वालिटी में भी सुधार आता है, बालों की डैंड्रफ भी खत्म होती है। तो फिर क्यों नहीं इस तरह से अपने हेयर हेयर मास्क का इस्तेमाल करें और इसे आप हफ़्ते में एक बार ज़रूर इस्तेमाल करें, तभी आपको फ़र्क महसूस होगा। तो इस तरह से जब आप अपने बाल धोएँगे तो आपको खुद ही फ़र्क महसूस होगा, बालों में एक नई सी जान आ जाती है। अगर आप भी अपने बालों को खूबसूरती बनाए रखना चाहती हैं तो इसे हफ़्ते में एक बार ज़रूर करें। और आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स। वीडियो अच्छी लगेगी तो प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा और दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी इस वीडियो का लाभ मिल सके। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय।